देखिए, लहर तो जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, क्योंकि सबके दिल में एक कमल खिलाएंगे।
ऐसा क्यों?
कैंडिडेट के लिए हमारे सामने एक ही नज़र आते हैं कि मोदी जी खड़े हैं।
नमस्कार, मैं वेनवी, आप देख रहे हैं saugandh TV। लोकसभा चुनाव 2024 चल रहे हैं, जनता का मूड क्या है, जनता की राय जानते हैं, किसकी पार्टी बनेगी। नमस्कार अंकल।
नमस्कार जी।
जी अंकल, 2024 लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, आपको क्या लगता है किसकी लहर है इस बार?
देखिए, लहर तो जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे,
जो राम को लाए आप उनको लाएंगे, ऐसा क्यों?
क्योंकि सबके दिल में एक कमल खिलाएंगे।
बहुत बढ़िया। तो ज-, अभी राम के जैसे लोग ओपोजिशन पार्टीज बोल रहे हैं कि राम के नाम पे वोट मांग रहे हैं, राम मंदिर के बनने से आपको लगता है कि कुछ वोटों पे भी असर आया है? क्या वोट बढ़ेंगे? 400 पार की भी नारे लग रहे हैं, 400 पार आएगी बीजेपी।
देखिए, 405 आए या कोई भी आए, संख्या बल का हमें नहीं मालूम, मगर इतना मालूम है कि आएंगे तो मोदी जी ही।
जी।
और अगर मोदी जी आएंगे तो हम सोचते हैं हमारे देश का विकास बहुत बढ़ जाएगा।
अभी हमने मोदी जी को 10 साल दिए थे, मोदी को 10 साल दिए, अब तीसरी बार भी आप बोल रहे हैं कि जनता मोदी को लाना चाहती है, तो आप और क्या बदलाव चाहते हैं मोदी से?
मोदी जी से ये चाहते हैं कि जो बच्चे आजकल बेरोज़गार घूम रहे हैं, यहाँ एम्प्लॉयमेंट नहीं है, जहाँ उनके जिन्होंने बहुत आगे तक पढ़ाई की है उनको अच्छे से जॉब मिले, और जो काम धंधे वाले हैं जैसे हमारे लोग जैसे टैक्स पे ही हैं, उनको काम धंधा अच्छे से चले, ताकि जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो जो अभी कह रहे हैं कि पाँचवें या छठे नंबर पे है, हम तो एक भारतवासी होने के साथ नाते ये कहेंगे कि भारत सोने की चिड़िया थी तो एक नंबर पे आई है।
जी, और अभी इधर से योगेंद्र चंदोलिया जी एंड जो गठबंधन की सरकार बनी है उदित राज जी की, तो आपको क्या लगता है इधर से कौन, किसकी लहर आएगी, कि किसका पल्ला भारी है?
देखिए, ये जो गढ़ है, जिस जगह आप इसमें कंपेनिंग ये हो रही है, ये गढ़ पूर्णतया भारतीय जनता पार्टी के क्षेत्र में आता है। आप कैंडिडेट पे मत जाइए, कैंडिडेट कोई भी खड़ा है, कैंडिडेट के लिए हमारे सामने एक ही नज़र आते हैं कि मोदी जी खड़े हैं।
तो आप अगर देखा जाए तो जनता जो है वो कैंडिडेट के नाम पे नहीं, मोदी के नाम पे, बीजेपी के नाम पे वोट दे रही है इधर।
देखिए, कैंडिडेट को हम नहीं मिले, हमें सिर्फ एक चीज़ जानते हैं कि हम देश के जो परस्पर सोच रहे हैं मोदी जी, हम उनके लिए आगे चलना चाहते हैं।
तो इस बार जनता का माहौल है कि इस बार बीजेपी सरकार आएगी, मोदी के राम के नाम पे वोट जा रहे हैं। तो और बने रहिए saugandh TV के साथ, पल पल की खबर आपको देते रहेंगे। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।